हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बीएड फर्स्ट सेमेस्टर के लिए लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम, यानी कि हिंदी में अगर मैं बोलूँ तो पाठ्यक्रम में जो भाषा का योगदान है, इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को हम लोग देखेंगे, जो अलग-अलग साल के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पेपर आया है। अगर वो आप लेना चाहते हो और अच्छे से, definitely previous year question paper examination के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, घुमा फिरा कर उन्हीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको ये फोर्टी नाइन रुपीज़ में जो है पूरा सेमेस्टर वन के सभी क्वेश्चन पेपर को अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लीजिए, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के लिए मुझसे इंक्वायरी कर सकते हो। तो चलिए 2021 का ये क्वेश्चन पेपर है वो आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। एक एक करके हम लोग सभी क्वेश्चंस को देखेंगे, एमसीक्यू को देखेंगे और भी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आप पहली बार आए हैं तो हमारे साथ इस परिवार का हिस्सा बने, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आप देख पाएंगे बीएड सेमेस्टर वन के लिए लैंग्वेज अक्रॉस the curriculum 103 यानी कि 103 इसका कोड है। 2021 का ये क्वेश्चन पेपर है। डेढ़ घंटे का वक्त आपको यहाँ पे मिलेगा, यानी कि वन एंड हाफ आवर आपको जो है टाइम मिलेगा और टोटल मार्किंग जो है यहाँ पे 40 होगा। जनरली आप तीन घंटे का एग्जाम देते हो और 80 मार्क्स आपसे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ से देख लीजिए सेक्शन वन में जो है कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। Choose the correct alternative for each of the following questions. पांच ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे एमसीक्यू में। पहला क्वेश्चन देखिए, which aspect of language are studying in the language laboratory, यानी कि भाषा प्रयोगशाला में भाषा के किन किन पक्षों का अध्ययन किया जाता है। तो आप यहां से देख सकते हैं ध्वनि भेद बोधन, वाक्य अनुच्छेद, उच्चारण अनुकरण या फिर ऑल ऑफ the above, यानी कि सभी। आप लोग नीचे कमेंट करके जिन क्वेश्चंस का आंसर आपको पता है जरूर बताएं, आपके भाई बहन या फिर आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको इसकी सही इंफॉर्मेशन मिल पाएगी। अगर लगता है किन्हीं को कोई आंसर इनकरेक्ट है, गलत है, तो नीचे आप लोग उसे करेक्ट भी कर देंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए, डायलॉग्स आर यूज्ड, संवाद का प्रयोग कहां पर किया जाता है? शारीरिक विकास के लिए, जिज्ञासा और समझ के लिए, केवल बौद्धिक विकास में, अभिनय तथा नाटक में, ये पूछा गया है। इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड यानी कि C, when did the Constituent Assembly of Hindi accept Hindi as official language of India? Bharat की संविधान सभा ने हिंदी को भारत की राजभाषा के तौर पर कब स्वीकार किया? 26 नवंबर 1950, 26 जनवरी 1950, 14 सितंबर 1947 या 14 सितंबर 1949 को। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर डी यानी कि four number, which script is called by the student to emulate the teacher's ideal article? छात्रों के द्वारा शिक्षक के आदर्श लेख का वैसा ही अनुकरण करना कौन सा लिपि कहलाता है? डुप्लीकेशन यानी कि अनुलिपि, डिक्टेशन यानी कि श्रुतलिपि, कॉपी यानी कि प्रतिलिपि या फिर कैलीग्राफी यानी कि सुलेख।
अगला सवाल है और आखिरी एमसीक्यू आपसे पूछा गया है एल एस आर डब्ल्यू यानी कि लिसनिंग सबसे पहले बच्चा जो है सुनता है, एस फॉर स्पीकिंग यानी कि फिर से वो स्पीक करता है, बोलता है, आर फॉर रीडिंग फिर वो पढ़ता है और आखिरी में वो लिखता है। तो एल एस आर डब्ल्यू से हम लोगों का जो है लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है। आप अपने घरों में बच्चों के द्वारा जो है इस चीज को देख पाओगे। तो करेक्ट सीक्वेंस क्या है, एल एस आर डब्ल्यू, तो ये देखिए इनकरेक्ट है, इसे हम लोग करेक्ट बिल्कुल नहीं मानेंगे। दूसरा है एल एस आर डब्ल्यू यानी कि ऑप्शन टू आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बी यानी कि सेक्शन नंबर बी है, दो ही क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, पांच पांच नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ऑलराइट, देखिए क्वेश्चन क्या है, what are the advantage of the multilingual classroom यानी कि बहुभाषिक कक्षाओं के लाभ बताइए। अगर एक कक्षा में मद्रासी स्टूडेंट है यानी कि वो तमिल बोलता है, कोई तेलुगु बोलता है, कोई मलयालम बोलता है, कोई उड़िया बोलता है, कोई पंजाबी बोलता है, कोई हिंदी बोलता है, तो ऐसे क्लासरूम का क्या फायदा है आपको समझाना है। Write the significance of a role play in learning language यानी कि भाषा अधिगम में नाटकीय वार्तालाप गतिविधि के महत्व को आपको बताना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, question number four, write the main function of a language in a classroom and outside the classroom यानी कि कक्षा में और कक्षा के बाहर भाषा के मुख्य कार्य क्या है उसे आपको लिखना होगा। What do you understand by listening skill and what are its different element यानी कि श्रवण कौशल से आप क्या समझते हैं और इसके विभिन्न तत्व कौन-कौन से हैं ये आपको बताना है। अब देखिए सेक्शन सी, यहाँ पे आपको दो क्वेश्चन को सॉल्व करना है, बीस नंबर आपको मिलेंगे हर क्वेश्चन के लिए दस दस नंबर। सेक्शन सी है ये। Discuss different classroom strategy for the developing reading skill learner यानी कि छात्रों के पठन कौशल, पढ़ने के कौशल को कैसे डेवलप किया जाए, इसके विविध कक्षा प्रविधियों की विवेचना करें। अलग-अलग जो मेथड है उसको आपको बताना है। What do you understand with the term learning through language, how language learning contributes toward learning different subjects यानी कि भाषा के द्वारा अधिगम से आप क्या समझते हैं, भाषा अधिगम किस प्रकार विविध विषयों के अधिगम में योगदान करता है आपको बताना है। Question number eight, what do you understand by dialogue, explaining the characteristics and usefulness of a good dialogue, state the various basis of its writing यानी कि संवाद से आप क्या समझते हैं, एक अच्छे संवाद की विशेषताओं और उपयोगिताओं को बताते हुए लेखन के विभिन्न आधार को बताएँ। आखिरी सवाल है question number nine, how will you include language as a subject in school curriculum explain यानी कि विद्यालय पाठ्यचर्या में भाषा को एक विषय के रूप में आप किस प्रकार सम्मिलित करेंगे इसका आपको वर्णन करना है। तो ये था लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम 2021 का क्वेश्चन पेपर। आने वाले समय में आपको 22, 23, 24, 25 का भी क्वेश्चन दिखेगा। ऑब्वियसली आने वाले period of course of time में आपको जो है ये चीजें देखने को मिल जाएगी। जाते जाते फिर से दोहरा दूं, फोर्टी नाइन रुपीज में आप सारे पीडीएफ को अवेल कर पाएंगे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को। आने वाले समय में जो आप एग्जाम देने जाओगे तो आप 399 में अपने हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो रिगार्डिंग बीएड। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लीजिए, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल कर सकते हैं। इंस्टा पे हैं then do follow me at the rate I Mithun Singh. मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाएंगे, वीडियो को लाइक कर दें और अपने किसी फ्रेंड्स एंड फैमिली के बीच जो बीएड में आप ही के साथ पढ़ रहे हैं उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।